Students, आपको copy में chapter 16, conjunctions बता दिया गया है, अब मैं आपको इसके book work fill कराऊंगी, तो बच्चों, पहले page number 89 को open करेंगे, exercise number A को देखेंगे, exercise A में क्या बताना है, चलिए देखते हैं, read the following paragraph and underline conjunctions, हमें जो यह चोटा से paragraph दिया है, इसको पढ़ना है, और जो भी इसमें conjunction word है, इन क्वांडरलाइन करनी है, तो चलिए देखेंगे, sentence wise, Peter and John cooked food themselves, Peter और John ने भोजन अपने आप बनाया, ठीक है, themselves आ रहा है, यहाँ पर John और Peter के लिए, ठीक है, तो John और Peter को कौन से word ने जोड़ा पर जो end ने, तो यहाँ पर end conjunction word है, as their mother was out of town, क्योंकि उनकी mother शहर से कजवे से बाहर थी, ठीक है, तो उन्होंने दोनोंने अपना खाना अपने आप बनाया, ठीक है, तो क्योंकि, यहाँ पर as ने दो sentence को जोड़ा है, as their mother, क्योंकि उनकी mother, तो यहाँ पर as conjunction word है, इसको underline करेंगे, it was so, ऐसा इसलिए है, देखो बच्चों, मैंने आपको chapter में बताया था, copy में, कि so conjunction word होता है, लेकिन यहाँ पर so, यह conjunction में नहीं आएगा, क्योंकि ऐसा इसलिए है, यह sentence को जोड़ नहीं रहा है, ठीक है, ऐसा इसलिए है, because their grandmother was ill, क्योंकि उनकी दादी मां बिमार थी, ठीक तो यहाँ पर concept word ने जोड़ा, because ने, तो यहाँ पर because, conjunction word is counterline करेंगे, although they wanted to go with their mother, यद भी, यहाँ पर Peter और John के लिए, यद भी वे दोनों अपनी मम्मी के साथ जाना चाहते थे, they could not go, पर वे नहीं जा सके, they will visit her later, वे उनसे बात में मिल लेंगे, because they have their exams in school, क्योंकि उनके स sentence को जोड़ा, they will visit her later वाले को, ठीक है, और एकर they have their exams in school, तो इन दोनों sentences को because ने, जोड़ा इसलिए आपर, because conjunction word है, so they decided to stay back, इसलिए उन्होंने निश्चे किया कि वो वहीं रुकेंगे, ठीक है, तो बच्चों, यह मैंने आपको पहराराब बताया, exercise number A बताई, इसके बाद, चले, paste on कर लिजे, और exercise number B पर आजाईए, देखे exercise B में क्या बताना है, join the following sentences using the conjunction given in the brackets, यहाँ पर bracket में हमें कुछ conjunction words दिये गाएं, आप देख रहे हैं, one by one, 10 के 10 sentences में दिये गाएं, इन conjunction words का use करके हमें sentence को एक बनाना है, sentence दो दो दिये गाएं, और इन दोनों sentence को हमें क्या इन वर्ड में bracket में दिया है, उसके help से, तो चले, one by one देखते हैं, निहा सिंग से song, मारिया, मारिया सिंग से song, निहा गाना गाती है, और मारिया गाना गाती है, तो इन दोनों sentences को हम किस से जोड़ेंगे end से, क्योंकि हमें help दिया हुआ है, तो निहा and मारिया सिंग से song, अब यहाँ पर sings नहीं आएगा, क्योंकि sings आता है singular के लिए, अब यह दो यहाँ पर क्या हो गए, निहा and मारिया, plural, और plural में, वर्ब में S.I.S. नहीं लगाते, तो निहा and मारिया sing a song, इसके बाद number two, he is old, he walks fast, वह बुड़ा है, वह तेज, चलता है, तो बुड़ा होने के बाद भी तेज चलना, देखें, दोनों opposite हैं यह दूसरे के, और opposite को मैंने आपको बताया था, कि conjunction word, but से use करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर है, he is old, वह बुड़ा है, लेकिन तेज, चलता है, तो but से हमने जोड़ दिया इसको, क्योंकि he यहाँ पर दो बार है pronoun word, यहाँ पर singing करना पसंद है, he does not sing on the stage, वहे stage पर नहीं काता है, singing करना पसंद तो है, लेकिन stage पर नहीं काता है, इसको हमें किसे जोड़ना है, बच्चों, क्या दिया हुआ है help box में, bracket में but, तो but से हम जोड़ते हुए, लेकिन रूहन like singing, रूहन singing करता है, singing अच्छे लगती है, उसको प नहीं है, क्योंकि रूहन like singing, रूहन singing करता है, लेकिन stage पर नहीं काता है, but not sing on the stage, इसके बादा है ये number four पर, my mother bakes cookies, my mother bakes cake, मेरी मम्मी cookies बनाती है, मेरी मम्मी cake बनाती है, तो दोनों चीज़े बनाती है, end का use करेंगे हम इसमें आपर, और यहां पर भी हम उनी words को हटा दें my mother bakes cookies and cake, my mother bakes cookies and cake, my mother bakes को दो बार, एक बार हम हटा देंगे, दो बार के बजाए हम एक ही बार लिखेंगे, इसके बाद number five, he is a good singer, he is not a good dancer, वह अच्छा singer तो है, अच्छा गाता तो है, लेकिन वह अच्छा dance नहीं करता है, तो यह दोनों ही दूसरे के बोजित हो रहे है, कि वह अच्छा गाता है, लेकिन अच्छा dancer नहीं है, तो he is a good singer, वह अच्छा singer है, लेकिन, but not a good dancer, लेकिन अच्छा dancer नहीं है, इसके बाद number six, yes is very fit, yes विर कुर Judah he works out daily, वह daily work करता है, daily work करता है, इसलिए तो वह fit है, वह fit है, क्योंकि वह daily work करता है, ठेक, तो इसको कैसे जो है क्योंकि because he works out daily क्योंकि वो deliver करता है तो because से हमने जूट दिया he got injured उसको चोट लगिए he fell from the stairs वह stairs से गिर गया तो he got injured उसको चोट लगिए क्योंकि वह stairs से गिर गया अब यहां पर हम as और because दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं क्योंकि as because को ही बताता है because he fell from the stairs या फिर as यहां पर bracket में दिया गया है आप as भी लिख सकते हैं okay इसके बाद no.8 you can play cricket तुम cricket खेल सकते हो you can play football तुम football खेल सकते हो अब दो मेंसे हम एक दो गेम केलेंगे तो दो मेंसे एक के चॉइस आ रही है यहां पर और चॉइस के लिए मैंने आपको कौन सा कंजंशन वर्ड बताया तो students और तो यहां पर you can play cricket or football you can play दो बार आ रहा है न तो बाद बाले को रिमूब कर देंगे you can play cricket और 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 कंजंशन training since childhood उसने बचपन से ही childhood बचपन से ही getting training ले ली थी किस चीज़ की खेलने की तो वह अच्छा खेलता है क्योंकि उसने बचपन से ही खेलने की training ले ली थी तो यहां पर इस sentence को भी हम because से जोड़ देंगे he plays very well because he has been getting training since childhood okay इसके बाद number 10 he knows maths well when maths अच्छी तरह से जानता है he likes maths उसको maths पसंद है तो he knows maths इसको में because से जोड़ना है he knows maths well when maths अच्छे से जानता है क्योंकि उसको maths पसंद है ठीक है तो बच्चों मैंने आपको exercise A और B बताई इसके बज़रा exercise C पर आजाईए देखते हैं इसमें क्या बताना है क्या पुछे जा रहा है choose the correct option to complete this sentence आप देखे बच्चों यहाँ पर option को करना है यहाँ पर choose the correct conjunction word नहीं है ठीक है तो इसमें preposition कोई भी हो सकता है आपको sentence को पढ़ने के according उसमें fill करेंगे ठीक है I will go to Mumbai मैं Mumbai जाओंगा dash the weather is clear क्योंकि मौसम साफ है मौसम साफ है इसलिए मैं Mumbai जाओंगा ठीक है because से fill कर दिया हमने बच्चों इसमें fill भी करना है आपको और tick भी करना है ठीक है अनलेस आफ्टर और पैदार लंज के बाद मुझे रिंग करो तो बाद का कौन सा वर्ड होता है बच्चों आफ्टर ठीक है तो यहाँ पर भी वाले option को टिक करेंगे पहले वाले से यहाँ बच्चों इसकी बाद बच्चों यहए फॉर्थ वाला आप काट दीजेगा है यह सही नहीं है इसके बाद आईए नमबर फाइव पर डेश वी वर प्लेइंग, इट्रेंट, वाइल वी वर प्लेइंग, जब हम खेल रहे थे तो बारिश हो गई, तो जब के लिए यहाँ पर कौन सा बड़ आया बच्चो, वाइल, तो मैंने बच्चो आपको यहाँ पर exercise C बताई, इसके बाद exercise D को देखेंगे, चलिए इसमें complete the following sentences using appropriate conjunctions, देखें, यहाँ पर बात clear है कि conjunction ही फिल करना है, और उपर वाले sentence में तख, choose the correct option, तो उसमें इन तिनों में से कोई सा भी हमें फिल तो करना है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो conjunction word ही हो, कि before, after यह सब preposition word होते हैं, ठीक है, आईए, इसमें जड़ा first sentence को देखेंगे He arrived late at the station, वह station पर late पहुचा, so he missed the train, इसलिए उसकी train miss हो गई, तो इसलिए के लिए कौंसा word बता रहा है बच्चों मेंने, आप हो conjunction word, so, इसके बाद number two, I trust Tara, मैं Tara पर विश्वाश करता हूँ, trust me, believe करना, विश्वाश करना, because she always expected, क्योंकि वह हमेशा सच बोलती है, number two में because ह हो गया, number three, Ragini is smart, Ragini smart है, but our brother is dull, लेकिन उसका brother dull है, मत अब देखने में भधा आया, चीक, तो दो opposite word है, smart और dull, इसलिए बीच में हमने क्या फिल किया, but, next one, Abhika- Ananya, Ananya, study in the same class, तो अब दो के बारे में बात हो रही है, कि दोनों एकी क्लासों पढ़ते हैं, तो हम ऐसे बात को कौन से word से जोड़ते हैं, and से, Abhika- Ananya, study in the same class, दोनों same class में बढ़ती है, the teacher likes to learn, teacher रोहन को पसंद करता है, या करती है, teacher अब यहाँ पर common noun है, हमें नहीं बता कि वो मेले है, female है, है ना, यह मैंने आपको जब noun पढ़ाया था, जप्टर तब बताया था, the teacher likes to learn, teacher रोहन क को पसंद करता है, because he is working, hard-working student क्योंकि वो बड़ा ही कठीन परिश्रमी, विध्यारती है, इसके बाद, next one, dash he is rich, he is very kind, although he is rich, यद पीब अमीर है, he is very kind, भे दयाल हुए, बहुत लोग क्या होता है, बच्चों कि अमीर होते हैं, तो किसी के ओपर दयाने करते हैं, है ना, बस अपने-अपने में मस रहते हैं, है ना, कोई भी उसको पूर दिखे, या कोई बैगर दिखे, या कोई helpless दिखे, तो उनकी help मिं करते हैं, लेकिन, कुछ ऐसे होते हैं, कि अमीर होने के पाद भी, बड़ेगी काइन होते हैं, बड़ेगी दयालु होते हैं, सबकी help करने के लि तो उसके घर में गार्डन भी है, तो छोटा गर होने के बाद भी घर में गार्डन रखना देखो बच्चो किते बड़ी बात है, छोटे गर में तो घर वैसे भी में इन यह पाता, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो की Greenree को जो गार्डन को पार्ग को बड़ी इंपोर्टेंट देते हैं है ना? इंपोर्टेंस होती है उनके लिए तो यहाँ पर भी वही बात है जो उपर वाले सेंटेंस में All the house was small यह दिए उसका घर छोटा है है ना? It had a garden view उसके घर में garden भी है Next one, number eight You will eat your food तुम अपना भुजन कर लोगे and you finish your homework और अपना homework finish कर लो तो तुम अपना भुजन कर लो और homework finish कर लो तो उन्हों काम तो बीच में हमने end से जोड दिया Next, he built my package उसने मेरा package उठा लिया After coming to office Office से आने के बात ठीक है तो बात के लिए कौन से वर्ड यूज करते हैं? After और after बच्चों conjunction word नहीं होता है after वैसे कौन से preposition word होता है ठीक है? लेकिन यहाँ पर after से ही sentence को complete किया जा रहा है Next, number ten I could not go to school yesterday मैं तर इस्कूल नहीं जा सकता था because I was not failing well क्योंकि मैं अच्छा महसूस नहीं कर रहा था तो बच्चों यह मैंने आपको A, B, C, O, D, 4 exercises बताई I think आप copy work कर चुके होंगे आपको बुक में chapter fill करना है बच्चों जो भी work आपको इस्कूल में बुक में या copy में कराया जाता है वो आपको संगसंग करते हुए चलना है कभी भी आपके copy checking के लिए मंगाई जा सकती है अगर आपका work in complete होता है तो बच्चों आपको जब bag आपका checking के लिए मंगाई जाता है तो बड़ी problem create होती है आप उस टाइम बहुत जदी-जदी करके करते है कोई बच्चा PDF मंगा रहा है कोई बच्चा वीडियो मंगा रहा है क्यों कि आप समय समय पर वग्तो करते नहीं है तो आपको उस समय problem create होती है तो इसलिए बच्चों हो यह मैं आपसे आशा करती हूँ कि आप लोग समय समय पर अपना work करेंगे जब भी कोई भी teacher कोई भी subject teacher आपका work बेजे बच्चों समय समय पर करेंगे तो उसका benefit आपको होगा और हमें भी होगा Okay students, thank you and have a nice day